ये Apharan है दोस्तों, यहाँ सबका कटेगा दोबारा।
Samajwadi Party के अध्यक्ष Akhilesh Yadav और Pragatisheel Samajwadi Party के प्रमुख Shivpal Yadav के बीच खटपट की खबरें सामने आ रही हैं। इतना झंझट कि Samajwadi Party और Pragatisheel Samajwadi Party के बीच गठबंधन टूटने के सट्टे और कयास लगाए जाने लगे हैं। कब से शुरू हुई कहानी? उनतीस मार्च से, जब Shivpal Yadav Samajwadi Party के सहयोगी दलों की बैठक में शामिल नहीं हुए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक Samajwadi Party ने बैठक बुलाई थी और इसमें Shivpal Yadav को भी बुलाया गया था। बैठक में शामिल होने की जगह Shivpal Yadav इटावा के भरथना में आयोजित एक कथा समारोह में शामिल हुए। Shivpal Yadav ने अभी तक एक विधायक के तौर पर यूपी विधानसभा की सदस्यता भी नहीं ली है। Samajwadi Party का इस पूरे मामले पर क्या कहना है, आपको बताते हैं। कहना है कि उनतीस मार्च को हुई बैठक में Shivpal Yadav को बुलाया गया था। पार्टी का यह भी कहना है कि Shivpal Yadav सपा गठबंधन के सहयोगी हैं और जल्द ही उनके साथ भविष्य में उठाए जाने वाले कदमों की चर्चा की जाएगी। दूसरी तरफ Pragatisheel Samajwadi Party अपने बागी तेवर दिखा रही है। पार्टी की तरफ से Shivpal Yadav के अपमान का आरोप लगाया गया है। पार्टी के प्रवक्ता अरविंद सिंह यादव ने मीडिया को बताया, Shivpal Yadav उनतीस मार्च को दिल्ली से इटावा आ रहे थे। इतने कम समय में वो मीटिंग में नहीं पहुंच सके। वो एक बड़े नेता हैं और उन्होंने Samajwadi Party का समर्थन किया है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उनके पास विकल्प नहीं है। उन्होंने Akhilesh Yadav को अपना नेता माना था, लेकिन बार-बार उनका अपमान किया गया है। अब तो खबरें ये भी चल रही हैं कि Shivpal Yadav जल्द ही किसी बड़े कदम का ऐलान कर सकते हैं। राजनीति के अंदर खाने की खबर का दावा करने वाले कहते हैं कि बड़े कदम के आगे पीछे इन्वर्टेड कॉमा लगाकर पढ़ना चाहिए। अब भरथना में कथा समारोह के दौरान उन्होंने जल्द ही प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की बात कही थी। Shivpal Yadav Samajwadi Party के संरक्षक और अपने बड़े भाई Mulayam SIngh Yadav से भी दिल्ली में मुलाकात कर चुके हैं। कहने वाले तो इतना कह रहे हैं कि शिवपाल भारतीय जनता पार्टी के भी संपर्क में हैं। Shivpal Yadav पहले बार-बार BJP में कभी ना शामिल होने की बात सार्वजनिक मंचों से करते रहे हैं। हालांकि इस बार उन्होंने कुछ और संकेत दिए हैं। आज तक की तरफ से उनसे जब पूछा गया क्या BJP के साथ ना जाने का उनका संकल्प आज भी बरकरार है, तो उन्होंने कहा वो इस सवाल पर कुछ नहीं बोलेंगे। रिपोर्ट के मुताबिक Shivpal Yadav अपने लिए नई संभावनाएं तलाश रहे हैं। Akhilesh Yadav यूपी विधानसभा में प्रतिपक्ष के नेता बन चुके हैं। साथ ही साथ वो Shivpal Yadav को Samajwadi Party का प्रदेश अध्यक्ष भी नहीं बनाने जा रहे हैं। ऐसे में Shivpal Yadav केवल विधायक बनकर नहीं रहना चाहते, वो दो हज़ार चौबीस के आम चुनाव के लिए मौके तलाश रहे हैं। यूपी के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath से भी उनके अच्छे संबंध हैं। इससे पहले उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव का परिणाम आने के बाद से ही Shivpal Yadav लगातार Akhilesh Yadav के नेतृत्व पर अप्रत्यक्ष तरीके से निशाना साध रहे हैं। परिणाम के तुरंत बाद उन्होंने खुद को चुनाव प्रचार में सीमित रखे जाने पर भी सवाल उठाए थे। वहीं Samajwadi Party के विधायक दल की बैठक में भी खुद को न बुलाए जाने पर Shivpal Yadav ने नाराजगी जताई थी। नाराजगी जताते हुए शिवपाल ने कहा था कि उन्होंने Samajwadi Party के चुनाव चिन्ह पर अपनी पारंपरिक जसवंत नगर सीट से चुनाव जीता है, लेकिन इसके बाद भी उन्हें सपा विधायक दल की बैठक में नहीं बुलाया गया।
आपके लिए खबर लिखी हमारे साथी मुरारी ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।